नमस्कार मैं हूँ पाइल गुडिया दिल्ली की सत्ता हासिल करना बीजेपी के लिए सबसे बड़ी चुनोती मानी जा रही है शायद यही वज़ा है कि दिल्ली बीजेपी केजडिवाल सरकार के खलाफ आकरमक मूट में आ गई है बीजेपी प्रवक्ता तेजिंदर पाल सिंग बगगा ने बुदवार को दिल्ली की गली चुराहो पर पोस्टर बाजी कर केजडिवाल सरकार को घेरने में जुट गई है दिल्ली बीजेपी की ओर से चौक चौराहों पर कई पोस्टर्स बैनर लगाए गए हैं जो पूरी तरह ब्लैंक है पोस्टर्स के ओपर लिखा है पिछले पांस सालों में केजडिवाल सरकार के दिल्ली में के गए कारे तो वहीं पोस्टर के नीचे लिखा है तेजिंद्र बग्गा, प्रवक्ता, दिल्ली भाजपा दुआरा जनहित में जाली पोस्टर में रिपोर्ट कार्ट के नाम पर कुछ नहीं लिखा है, पूरा साधा है इस पोस्टर के जरिये बीजेपी ने केज़िवाल सरकार पर तंच कसा है, कि उसने पिछले पांच सालों में कुछ नहीं किया है केजरिवाल समर्थक भी बगगा के खाली पोस्टर को सरकार के काम से भरने में जुट गए हैं और भरे हुए पोस्टर को बगगा को ट्वीट करने लगे दिविंद्र यादा नाम के आप समर्थक ने ट्वीट कर कहा कि वा बगगा वा बस ऐसे ही अच्छे कामों का प्रचार करते रहो दिल्ली बोले दिल से केजरिवाल फिर से केजरिवाल समर्थक के चुईट पर तेजिंदरपाल बगगा ने एक और टुईट करते हुए कहा की केजरिवाल के वेलो को काम मिल गया कल रात से पोस्टर भर भर की भेज रही है जितना समय पोस्टर भरने में लगा रही है अगर इतना समय दिल्ली में काम करने में लगाया होता तो लोकसबा चुनाव में 13,000 में से 13,000 बूथो पर जमान जब्त नहीं होती तेजिंदर पाल बग्गा ने यही पोस्टर एक और बार टूइट करते हुए लिखा की चम्चे जल रहे हैं तो थोड़ा और जला देते हैं बीजेपी नेता रविंदर गुपता ने लिखा तेजिंदर बग्गा ने इतना सारा काम किया है अर्विं केश्रिवाल ने पिछले 5 सालों में वा भाईवा जनिता इस बार अच्छे से जवाब देगी बीजेपी आईटी हेड अमित मालविया ने लिखा पिछले 5 सालों में केश्रिवाल के आप सरकार दुआरक किये गए कारियों पर दिल्ली में लगे इन पोस्टर्स को देखा तेजिंदर बगगा रॉप्स बीजेपी सांसत प्रवेश्ट साहिप सिंग ने ट्विट किया दिल्ली के धरना मालिक अर्विं केश्रिवाल जी के 5 साल का कोरा चिथा कुछ ट्विटर यूजर ने इस तरह के मीम भी पोस्ट किये है सोशल मीडिया पर कैम्पेन चुलाने में माहिर तीजिंदर पाल सिंग बगगा की क्रियेटिविटी का शिकार इस बार केश्रिवाल सरकार हुई है बगगा मेट, पोस्टर, सोशल मीडिया पर चाय हुए है आपको बता दे कि अन्ना आंदुलन से खड़ी हुई आमादमी पार्टी अब तक दो बार दिल्ली विधानसवा चुनाव लड़ चुकी है इस साल 2013 के चुनाव में किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला था लेकिन केश्रिवाल ने कॉंगरेस के साथ मिलकर सरकार बना ली जो 5 साल भी नहीं चली और गिर गई इसके बाद साल 2015 में फिर विधानसवा चुनाव हुए इस बार आमादमी पार्टी सत्तर में से सरसर सीटे जीत कर आए जबकि बाकी तीन सीटे बीजेपी को मिल भारी बहुमत के साथ सत्ता में आई केश्रिवाल सरकार जादतर मोधी सरकार से ही लड़ती रही जिससे केश्रिवाल सरकार की नकरात्मक छवी बनती गई और इस साल हुए आम चुनाव में दिली की जनेता ने केज रिवाल को साथ में से एक भी सीट नहीं दी सभी सीटों पर बीजेपी ने जीत हासिल की लोग सभा में आम आदमी पार्टी का सूपड़ा साफ करने वाली बीजेपी की नजर अब विधान सभा चुनाव पर है